नहीं सब न्यूमेरिकल न्यूमेरिकल भी करने हैं, बाकी भी करने हैं, क्यों? जी जी, न्यूमेरिकल कौन सा था जी आज न्यूमेरिकल? फाइव सिक्सटी टू और फाइव सिक्सटी थ्री पे। आइए फाइव सिक्सटी टू पे। जहांगीर अली किया हुआ वैसे ही हमने, लेकिन चले आइए दोबारा डिस्कस कर लेते हैं। फाइव सिक्सटी टू में कहता है जी Jahangir Ali is registered under the Sales Tax Act 1990। J A runs multiple businesses. Following information has been extracted for the month of February 2017। फरवरी 17 का डाटा आपको दे रहा है। Taxable goods exported to Qatar एक लाख वर्किंग टू में चला जाएगा। Taxable goods to registered customers working three में रजिस्टर्ड के नीचे चला जाएगा। Taxable goods to unregistered customer साढ़े पाँच लाख वर्किंग थ्री में अनरजिस्टर्ड के नीचे चला जाएगा। अ, जो रजिस्टर्ड सप्लायर से परचेजेज हैं थ्री मिलियन की, इस पर हमें इनपुट मिल जाएगा। एग्जेम्प्ट गुड्स जो हैं रजिस्टर्ड सप्लायर से सत्तर हज़ार रुपये की, इस पर हमें कोई इनपुट नहीं मिलेगा। और taxable goods from unregistered supplier पचानवे हज़ार, इस पर भी हमें कोई इनपुट नहीं मिलेगा। The following further information is available. Taxable goods supplied to registered customers include goods amounting to rupees 3 lakh supplied to an associated company at a special discount of 25%. जी, आ, शामिल है तीन मिलियन के अंदर, तो आप क्या करेंगे, तीन मिलियन में से तीन लाख निकाल देंगे, और चूंकि ये पच्चीस परसेंट डिस्काउंट के बाद है यानी सेवेंटी फाइव पे पड़ा हुआ है, इसको आप हंड्रेड पे ले जाएंगे और ये आप अपनी, आ, सेल्स में ऐड कर देंगे। Taxable goods purchase from registered suppliers include, sir मेरे ख्याल में बात हो रही है थ्री मिलियन की। अच्छा सॉरी, मैंने ऊपर गलत अमाउंट बोल दिया, सॉरी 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 सॉरी, ये साढ़े सात लाख है, सॉरी साढ़े सात लाख में से माइनस होगा ना, मैंने तीन मिलियन ऐसे लिखा हुआ है, तो तीन मिलियन तो परचेज है, सॉरी। सो भाई तीन मिलियन के अंदर क्या क्या शामिल है? गुड्स वर्थ रुपीज़ तीन लाख बीस हज़ार purchase from Akram limited who was blacklisted on पच्चीस फरवरी सत्रह due to issuance of flying invoices. क्या करना है जी, माइनस करें। फ्लाइंग इनवॉइसेस क्या होती हैं जी? फेक इनवॉइसेस को ही कहते हैं, फेक इनवॉइसेस को ही कहते हैं। बल्कि मैं आपको ना थोड़ा सा इसका मैकेनिज्म ना बता देता हूँ, ठीक है, न्यूमेरिकल खत्म होने पर बताता हूँ फ्लाइंग इनवॉइस होती क्या है। बहरहाल इसको फेक ही समझें आप, माइनस कर देंगे। Goods purchase from Z A traders amounting to rupees तीस हज़ार। Z A traders did not declare this amount in its tax return for the month of February सत्रह। जी जाहिर बात है, एक बंदे ने जब अपनी परचेज, सेल डिक्लेयर ही नहीं की तो आप परचेज कैसे क्लेम कर सकते हैं, तो ये भी माइनस हो जाएगा। A new machine purchase for rupees पाँच lakh which was commission into operation during February दो हज़ार सत्रह। जी क्या करना है, हाँ जी बिल्कुल मेरे भाई, आ, ये पाँच लाख आपका थ्री मिलियन में शामिल है, निकालें वहाँ से और इसको नीचे वर्किंग वन पॉइंट वन में फिक्स्ड एसेट में जाके ऐड करें। ऑफिस इक्विपमेंट ऑफ रुपीज़ दो lakh purchase from the warehouse, जी क्या करना है? हाँ जी ये भी आप माइनस करेंगे क्योंकि जो इक्विपमेंट ऑफिस के लिए ख़रीदा होता है इस पर कोई इनपुट नहीं मिलता। Goods pledged with the bank were sold by the bank in an auction for rupees आठ lakh. The normal selling price of these goods was rupees one million. जी क्या करना है? हाँ जी बिल्कुल ठीक है, आ, आ, क्या करेंगे? हाँ वर्किंग थ्री में ले जाएंगे सेल के अंदर। Excess of input over output brought forward, अच्छा ये भी एक नई अंग्रेजी है जी, ब्रॉट फॉरवर्ड नहीं कह रहा, वो कह रहा है excess of input over output, output के ऊपर जितना इनपुट ज़्यादा था, ये बात कर रहा है ना, तो भाई वो एक लाख दस हज़ार है, ये फेस पे जाके ऐड हो जाएगा। अच्छा आइए एक मिनट लगा के ना ज़रा फ्लाइंग इनवॉइसेस का बताता हूँ आपको। मिसाल के तौर पे ये है सेलर और ये है बायर, दोनों ने एक दूसरे से कोई चीज़ नहीं खरीदी, ना इसने खरीदी है ना इसने बेची है। मिसाल के तौर पे इस भाई साहब ने किसी अनरजिस्टर्ड बंदे को सेल की तो अठारह परसेंट भी लगाएगा और फोर परसेंट भी लगाएगा, एक सौ बाईस रुपये उस बंदे से वसूल कर लेगा। ऐसे ही है, यही करेगा ना, ओके। ये अलग बंदा है, इसने सिर्फ सेल की हुई है, ठीक है, और आगे इसने अठारह लगा के एक सौ अठारह वसूल किया हुआ है। अब होता क्या है भाई, होता ये है कि इसके पास रजिस्टर्ड परचेज कोई नहीं है, इसके पास रजिस्टर्ड सेल कोई नहीं है, ऐसे ही है। इसने अनरजिस्टर्ड को सेल किया है, इसने सेल जरूर की है, पर इसके बाद ये परचेजर ढूंढ रहा है, ये सेलर ढूंढ रहा है, इन दोनों की मुलाकात ना एक बाजार में हो जाएगी। बातों बातों में पता लगेगा ये कोई सेलर ढूंढ रहा है रजिस्टर्ड और ये कोई बायर ढूंढ रहा है रजिस्टर्ड। तो ये भाई साहब क्या कहेंगे, ये कहेंगे यार ये जो इनवॉइस मैंने अनरजिस्टर्ड बंदे को सेल किया ना, अनरजिस्टर्ड के नाम से अगर मैं अपनी रिटर्न में अपलोड कर दूंगा तो उससे क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होना, उल्टा मुझे चार रुपये पड़ जाने। मैं काम करता हूँ, मैं ना ये इनवॉइस तुम्हारे नाम से अपलोड कर देता हूँ। अब जब ये इनवॉइस इसके नाम से अपलोड होगी तो ये तो रजिस्टर्ड बंदा है, सिस्टम सिर्फ और सिर्फ अठारह रुपए की लाइबिलिटी जो है वो कैलकुलेट करेगा। क्या ये जो चार रुपये फर्दर टैक्स के थे इसकी जेब में चले गए? चोरी कर ली इसने, इसने चोरी कर ली। इसका क्या फ़ायदा हुआ? इसका फ़ायदा ये हुआ कि इसका आउटपुट है अठारह कस्टमर से वसूल किए हैं, ये इस आउटपुट में से नाइन्टी परसेंट ऑफ this जो भी बनता है वो एडजस्ट करेगा सोलह रुपये और हुकूमत को सिर्फ दो रुपये जमा कराएगा। तो इसने भी टैक्स चोरी कर लिया और इसने भी टैक्स चोरी कर लिया। अब क्या ये कोई वाकई में ट्रांजैक्शन है कि बस ऐवें ही हवा में इनवॉइस हुई है? और बाद में आप कहते हैं सर देखें ऐसे तो नहीं होता, एक सौ अस्सी दिन में पेमेंट भी तो करनी होती है। तो ठीक है जी, इसने इसको महीने के अंदर पेमेंट कर दी, इसने अपने बैंक से कैश विड्रॉ किया, और कैश वापस उसको बारों बार दे दिया। अब बताएं क्या करेंगे आप इसमें, कुछ कर सकते हैं आप? इस पूरी ट्रांजैक्शन में मुझे बताएं कहीं पे कोई आपने लूप होल छोड़ा हो। इसको कहते हैं फ्लाइंग इनवॉइसेस। अच्छा ये मैं सिखा नहीं रहा, ये मैं सिखा नहीं रहा, दो नंबरी होती है ऐसे, this is called flying invoices. ये मत कहिएगा कि सर अच्छा आपने तो दो, दो नंबरी सिखा दी। तो सर ये फ्लाइंग इनवॉइसेस ऐसे बनती हैं कि जो कि लगता है कि सब कुछ रियल है लेकिन बैक एंड पे कुछ भी नहीं होता। किस तरह पकड़ी जाएंगी? Very good question, next question please. सवाल नंबर उन्नीस, फ्लाइंग इनवॉइसेस बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, अनलेस के आप छापे मारें, रेड करें, चेक करें, स्टॉक चेक करें सबका। ठीक है जी,
सर ये जो इसकी कैलकुलेशन है, ये तीन लाख को उन्होंने सेवेंटी फाइव के साथ डिवाइड किया, मल्टीप्लाई करना था
मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी फाइव किया हुआ, ट्वेंटी फाइव से किया हुआ।
ये किस तरह ये जो पिछले वाला
अच्छा उन्होंने डिस्काउंट की अमाउंट ऐड की होगी ना, उन्होंने यहाँ से तीन लाख माइनस नहीं किया होगा, उन्होंने सिर्फ डिस्काउंट की अमाउंट ऐड कर दी होगी। तो हमने सारी निकाल के सारी ऐड कर दी है ना, उन्होंने सिर्फ डिस्काउंट ऐड कर दिया।
सर इस तरह करना है हंड्रेड
करना ऐसे ही है क्योंकि आई कैप ऐसे करता, ये पता नहीं क्यों ऐसे हुआ भाई, ये वैसे चेंज होने वाला अगर इन्होंने ऐसे किया हुआ तो। आए जी क्वेश्चन नाइनटीन, पता नहीं सीमा है क्या साइमा है, जो भी है। Saima Associate is registered under the Sales Tax Act nineteen ninety as manufacturer cum distributor cum retailer. Following information has been extracted from his record for the okay. Taxable goods to registered persons पंद्रह लाख working three. Taxable goods to unregistered persons working three. Exports working two. Exempt supplies किधर जाएंगी भाई? ये भी working two. Taxable goods from registered suppliers working one, input मिल जाएगा। Taxable goods from unregistered supplier जी इनपुट नहीं मिलेगा। Exempt goods from registered supplier जी इनपुट नहीं मिलेगा। और fixed asset from a registered supplier one million, इस पर क्या होगा जी? Working one point one. The following additional information is available for August दो हज़ार सत्रह। अगस्त सत्रह का डाटा आपको दिया गया है। Supply of taxable goods to registered person include the following. Ji registered person को जो आपने सेल की उसमें क्या क्या शामिल है जी? गुड्स इनवॉइस्ड एट रुपीज़ तीन लाख पच्चीस हज़ार, net of special discount of rupees एक पच्चीस sold to a government official. जी क्या करना है? हाँ जी सर, आप कैसे कैसे दे सकते हैं जी? ये नेट ऑफ अमाउंट है, इसमें एक पच्चीस एड बैक करें, ठीक है, तो एक पच्चीस आपको एड बैक करना पड़ेगा। और तरीका हमारा वही है जी, सप्लायर टू रजिस्टर्ड में है जी, पंद्रह मिलियन में है, तो पंद्रह मिलियन में से सवा तीन माइनस करें और नीचे अगली लाइन में जाकर साढ़े चार ऐड कर दें, जो हम काम करते हैं। और यकम अगस्त सत्रह ये चीज़ भी सेल में शामिल है। Ca launch Halloween toothbrush which is covered under the third schedule. The retail price of the toothbrushes is rupees hundred each. However, being the first month of launching, it was sold at a discounted price of seventy five each. Four thousand toothbrushes were sold in August सत्रह। ले जी, थर्ड शेड्यूल की आइटम थी, हमने डिस्काउंट पे बेच दी, अलाउड था डिस्काउंट? नहीं सर, हम तो रिटेल प्राइस की बात करेंगे। तो सर चार हज़ार को आप पचहत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे डिस्काउंटेड प्राइस से, ये अमाउंट माइनस हो जाएगी सेल में से, और जो ऐड होगी वो होगी चार हज़ार इंटू सौ, चार लाख गालिबन। कोई मसला?
Exports include supply of taxable goods of rupees पाँच lakh to a retailer in export processing zone. ये एडजस्टमेंट हम पहले कर चुके हैं। आपको पता है कि एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में अगर कोई रिटेलर होगा तो उसको जीरो रेटेड नहीं होता, बल्कि मैन्युफैक्चरर को होता है। Exempt supplies include distribution of free sample of exempt goods among the vendors, value of such goods amounting to अस्सी हज़ार। सर अगर ये टैक्सेबल सैंपल होते ना तो मैं इनको सेल में ले लेता, ओके, लेकिन चूंकि ये है ही एग्जेम्प्ट तो फिर इनको एग्जेम्प्ट ही रखना पड़ेगा, okay. Purchase from a registered supplier include, इक्कीस चार सौ की बात हो रही है। मटीरियल वर्थ रुपीज साढ़े तीन lakh, the payment of which was made by depositing cash directly in the business bank account of the supplier. ले जी, इस पे इनपुट नहीं मिलेगा, क्यों भला? क्योंकि बैंकिंग चैनल एस्टेब्लिश नहीं हो रहा। आपने कैश निकलवा के कैश डिपॉजिट करा दिया, अगर आप बैंक से कंफर्म करेंगे हाँ भाई ये पेमेंट उसके अकाउंट में गई है, आपके पास कोई जवाब नहीं है, बैंक के पास कोई कंफर्मेशन नहीं होगा, पता नहीं भाई कैश ले गया, मुझे क्या पता किधर जमा करा है। हाँ अगर मुझे कहा होता चेक टू चेक ट्रांसफर करो, ऑनलाइन ट्रांसफर करो, तो मैं बता देता कि उस अकाउंट में गया हुआ है, ओके। मटीरियल वर्थ रुपीज आठ lakh against which discrepancy has been indicated by the crest. ये तो सिंपल बात है जी, डिसअलाउ होना है, माइनस कर दें क्योंकि शामिल है। An amount of rupees 2 million paid for purchase of raw material. However, only 30% of the goods were supplied during August for which sales tax invoice has been issued. तो 2 मिलियन का 70% माइनस कर देंगे, ठीक है। 2 मिलियन शामिल है ना ऊपर परचेजेस में, उसमें से 30% आपको इनवॉइस मिली है, तो इसका मतलब है 70% गलत पड़ा हुआ है उसके अंदर, तो 70% इनपुट में से माइनस कर दें, क्या ख्याल है? ओके, तो 14 लाख बनेगा गालिबन, 14 लाख माइनस कर दें। ऑन यकम अगस्त 17, CA executed an agreement with Majid Sons for sale of locally purchased goods worth rupees सवा दो lakh. The agreement empowers MS to obtain delivery of these goods any time it likes. Any time it likes का मतलब ये होता है कि मेड अवेलेबल है, जब आपका दिल करे चीज़ें आके ले जाएं। तो सर मेड अवेलेबल पर तो टाइम ऑफ सप्लाई हो जाती है, तो इसको आप सेल में शामिल करेंगे सवा दो लाख को। Supplies returned by different registered persons amounted to सात लाख छप्पन हज़ार। Proper debit and credit notes were raised within the specified time. जी क्या करना है? जी बिल्कुल, ये सेल्स रिटर्न हो जाएंगी। आगे चलें। The auditors have proposed a provision against obsolete and expired stock of इतने which is lying in CA's warehouse in January 16। जी क्या करना है? हाँ जी, अब प्रोविजन तो आपको पता है इग्नोर करनी होती है। Machinery purchase during month was commission into operation on इकतीस अगस्त सत्रह। सर ये कौन सी मशीन की बात कर रहा है? ये वो परचेजेस के अंदर चौथी लाइन लिखी है ना 1 मिलियन, उसकी बात कर रहा है। और एक्सेस ऑफ इनपुट देखें नहीं, अंग्रेजी चेंज हो गई वक्त के साथ साथ, excess of input over output tax हो गया, तो कोई मसला नहीं, ये वही ब्रॉड फॉरवर्ड है जो आपने फेस पे जाके इनपुट पे ऐड करना है। किसी का कोई सवाल?
नहीं, ये दूसरा दोबारा पढ़ेगा।
दूसरा कौन सा?
जी सर, एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन मैंने बताया था पाकिस्तान में डिफरेंट इलाके हैं जिनको एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि वहाँ पर लोग ऐसे मौजूद होते हैं जो चीज़ें बनाकर एक्सपोर्ट्स करते हैं। तो अगर वो लोग चीज़ें एक्सपोर्ट्स करते हैं तो हुकूमत ने उनको बेनिफिट दिया हुआ है कि अगर आप पाकिस्तान में भी चीज़ें ख़रीदेंगे तो हम आपको उस पर टैक्स पे नहीं करने देंगे, यानी कि वो ज़ीरो रेटेड होंगी। तो अगर आपने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में मौजूद किसी मैन्युफैक्चरर को सेल की तो वो आपकी सेल भी ज़ीरो रेटेड है। ये देखिए, this is export processing zone, ये मैन्युफैक्चरर है और ये आप हैं, आप इसको सेल कर रहे हैं, आपकी सेल ज़ीरो रेटेड है, आपकी आपकी ये तो एक्सपोर्ट कर रहा है, इसकी तो है ही है, आपकी भी है। लेकिन क्या मैंने एक्सपोर्टर को सेल की, रिटेलर को की है? तो सर रिटेलर को तो नहीं है, एक्सपोर्टर को है, मैन्युफैक्चरर को है। तो मैन्युफैक्चरर को एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में सेल करेंगे तो ज़ीरो रेटेड, मैन्युफैक्चरर के अलावा किसी को सेल करेंगे तो पूरा अठारह परसेंट। ये बात ना वैसे आपके कोर्स में नहीं है, पता नहीं है कि हमने क्यों ऐसे दे दिया पेपर में। आई के पैसे शरारतें करता है अक्सर, कोई बात नहीं, परेशान नहीं होना, निन्यानवे में से पास हो जाएंगे।
सर फर्स्ट और सेकंड वाले इसमें क्या हमने करना है?
जी कौन सा फर्स्ट और सेकंड वाला?
सर फर्स्ट पॉइंट है आपका adjustment.
Supply of taxable goods. Sir ये देखें ना, तीन पच्चीस हमने स्पेशल डिस्काउंट दे दिया।
नहीं सर ये नहीं सर अगले वाले का ये भी बता दो। अलेवन टू
ये भी बता दूं सर, तीन पच्चीस देखें ना, नेट ऑफ डिस्काउंट है, क्या आप डिस्काउंट दे सकते हैं? स्पेशल डिस्काउंट दे सकते हैं, नॉर्म्स वाला तो दे सकते हैं। तो आपने उसको सवा लाख रुपए का स्पेशल डिस्काउंट दे दिया।
सर लेकिन गवर्नमेंट के ऑफिसर को वो तो ज़ीरो परसेंट ही होता है।
कहाँ लिखा है? डिप्लोमेट्स को लिखा हुआ। हाँ तो डिप्लोमेट है ये, ज़रूरी तो नहीं है हर बंदा डिप्लोमेट तो नहीं होता।
वो
मेरा दोस्त है वो सरकारी मुलाजिम है, वो डिप्लोमेट तो नहीं।
यानी डिप्लोमेट का लफ्ज़ आएगा।
हाँ जी बिल्कुल आएगा डिप्लोमेट। जी सर ये थर्ड शेड्यूल की आइटम है मेरे भाई, पचहत्तर रुपये पे सेल की हुई है और पचहत्तर रुपये की सेल ही आपकी सेल में शामिल है ऊपर। तो चार हज़ार इंटू पचहत्तर सेल में से निकाल देंगे और चार हज़ार इंटू सौ ऐड कर देंगे क्योंकि रिटेल प्राइस पर लगना। और कोई सवाल?
सर वो आई कैप का जो सोल्यूशन होता है उसमें जो सेल टैक्स में कुछ डिफरेंट प्रोडक्ट्स आ गए हैं, डिफरेंट प्रोडक्ट्स सेल करते हैं सर आई कैप के सोल्यूशन में हर प्रोडक्ट के अलग अलग से सेल टैक्स निकाला
नहीं नहीं वो आप छोड़ दें, आप इसी फॉर्मेट पर हैं, वो आई कैप ज़रा और तरीके से चलता है।
सर चेक करते हैं।
हाँ हाँ यार हद हो गई है, कमाल करता है यार तू।
सर मुझे समझ नहीं आ रही।
हाँ नहीं वो उनका सोल्यूशन आपको नहीं समझ आएगा, वो बड़ा ना और तरीके से किया होता है उन्होंने, वो छोड़ दें उसे। क्वेश्चन नंबर बीस और इक्कीस कल करके आइएगा, इक्कीस छोटा सा है भाई, ठीक है, बीस और इक्कीस कल करके आइएगा।
सर ये जिस तरह
डेबिट
एक सेकंड जी।
डेबिट और क्रेडिट नोट का दोबारा ज़रा बता देना।
जी डेबिट और क्रेडिट नोट का क्या बता दूं?
सर ये जो लेकिन जो पहला सिनेरियो उन्होंने लिखा हुआ है उसमें भी तो सेल्स रिटर्न हुई है, लेकिन वो बायर वाला में लिखा हुआ है।
वो इसलिए कि वो रजिस्टर्ड बंदा है। सेकंड सिनेरियो में जो रिटर्न कर रहा है वो अनरजिस्टर्ड बंदा है।
अच्छा अगर अनरजिस्टर्ड होगा तो हम सेलर के लिहाज से लिखेंगे।
जी बिल्कुल, क्योंकि अनरजिस्टर्ड पे तो सेल टैक्स लागू ही नहीं होता, वो बेचारा तो नोट इशू कर ही नहीं सकता। जनाब
सर ये जो स्टॉक वाला प्रोविजन वाला है, अगर सर वैसे स्टॉक हो उसका उसने।
प्रोविजन बताई थी अगर वैसे स्टॉक ऑब्सोलीट हो गया तो उसकी क्या?
सर वो डिस्ट्रॉय ही होता है और डिस्ट्रॉय का पूरा तरीका मौजूद है। ठीक है जी, और ठीक है सर जी। अली रज़ा भाई एक मिनट दीजिएगा, एक सेकंड सर। चले जी, सफ़ा नंबर 345। आइए आज ये चैप्टर 15 ना किसी किनारे लगा ही देते हैं, क्या ख्याल है यार? लेट आते हो यार, कोई शर्म करो यार, आदत ही बना ली है तुमने अपनी शौकत, जिस क्लास में भी जाना लेट ही जाना। ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, आज भाई का बोलने का दिन है यार, मर्जी है यार, मतलब मर्जी है यार, देख ले यार, मतलब टाइम देख ले यार, भाई आज तो सारे काबू आ गए हैं। ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, अच्छा ये वो पंचायत है भाई जिसका जिक्र मैं बड़े अरसे से करता आ रहा हूँ कि ये क्या फनकारी है जी जो यहाँ पर लगी हुई है। अच्छा ये जो ADRC है ना, ठहरे एक सेकंड जरा मुझे चेक कर लेने दें एक चीज। चलिए जी, दुखी इंसान will apply to the board. आज दुखी इंसान में apply to the board for appointing committee to resolve dispute. Sir FBR को अप्लाई किया जाएगा कि सर एक कमेटी बना दें। सर एक कमेटी थी सेटलमेंट वाली, आपको याद है 122 डी में पड़ी थी। उसमें क्या था कि जब आपको शो कॉज नोटिस आया था ना, तो शो कॉज नोटिस का जवाब भी आपने दिया था और साथ ही बोर्ड को कहा था कि सर सेटलमेंट कर लें। याद आया कुछ? एक तो वो बात थी, ये वो बात नहीं है, ये जरा उससे फर्क है, ठीक है। अब यहां पर आप कमेटी को कब अप्लाई करेंगे, क्या शो कॉज के बाद ही अप्लाई होगा, वो देख लेते हैं कि फर्क उसमें और इसमें क्या है। वो कहता है दुखी इंसान जो है वो बोर्ड को अप्लाई करेगा for appointing committee to resolve dispute of tax liability of rupees hundred million और मोर। 100 मिलियन या उससे ज्यादा की अगर टैक्स लाइबिलिटी होगी अगर आपके केस के अंदर, और एडमिसिबिलिटी ऑफ रिफंड्स, या आपने रिफंड वापस लेना है। एडमिसिबिलिटी ऑफ रिफंड्स का मतलब होता है रिफंड वापस लेना हुकूमत से। तो अगर टैक्स लाइबिलिटी 100 मिलियन या उससे ज्यादा है या आपने रिफंड वापस लेना है, फिर waiver of default surcharge and penalty, आपने ये चीजें माफ करवानी है, और एनी अदर रिलीफ या कोई भी फायदा जो है वो आप लेना चाह रहे हैं। The case should already be in litigation in any court appellate authority. तो वो कहता है कि भाई आप कमेटी बनाने के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपका जो केस है वो या तो किसी अदालत में हो, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, या फिर किसी एपेलेट अथॉरिटी। एपेलेट अथॉरिटी में कमिश्नर अपील भी आता है और एपेलेट ट्रिब्यूनल भी आता है। तो इसका मतलब है किसी भी समय आपको लगे ना कि भाई मैंने तेरे पास नहीं आना, मैं जा रहा हूं कमेटी बनवाने, तो आप किसी भी वक्त जा सकते हैं। अब फर्क समझ आया कि सेटलमेंट होती है शो कॉज जब कमिश्नर इशू करता है उसके फौरन बाद, ये होगी जब आप कमिश्नर अपील पे अपील लगवाएंगे और आपका केस शुरू हो जाएगा तब।
लोग अक्सर कहते हैं कि यार हमें नहीं आपके पास आना, क्योंकि सरकारी निज़ाम है ना, अक्सर लोग घबरा जाते हैं कि हम क्यों अदालतों में जाएं। वो कहते हैं सर सॉरी, ये देखें हम जा रहे हैं कमेटी के पास, एडीआरसी के पास, हमने नहीं आपके पास आना। इसीलिए कहा गया था कि जब आपका केस अदालत में लगा होगा ना और वहां से आप अपना केस एडीआरसी में शिफ्ट करवा लेंगे, तो जितने दिन आपका केस यहाँ पे चलता रहेगा ना उतने दिन वहां से निकाल दिए जाएंगे। याद है ये दफा पढ़ा था कि जी postponement on adjour postponement on adjournment by appellant, जो दिन आपने निकलवाए होंगे वो, और जितनी देर आपका केस चलता रहेगा एडीआरसी में वो दिन भी निकाल दिए जाएंगे। याद आया ये बात हमने पढ़ी थी? तो सर ये वो चीज़ है जो कि यहाँ पर डिस्कस हो रही है। A case will not be referred to the board where criminal proceedings have been initiated. Sir अगर आपके खिलाफ कोई मुजरिमाना कार्रवाई का आगाज हो गया ना, तो फिर सर केस यहाँ नहीं आएगा, यानी क्रिमिनल केसेस यहाँ पर नहीं होंगे। वो मैंने आपको बताया था सेक्शन, क्या मर्जी है यार तेरी, मतलब लेट आ रहा है, मतलब सेक्शन 111 जो है ना, सेक्शन 111 उसके अंदर जो है ना वो कुछ इस तरह की बातें लिखी हुई हैं, तो उसके अंदर फिर जो है वो क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स का आगाज़ कर दिया जाता है, तो वो केसेस पर यहाँ पर रेफर नहीं होते, क्योंकि ज़रा वो ना बड़े सेंसिटिव केसेस होते हैं, उसमें आपका सर कलम भी किया जा सकता है। अच्छा नहीं सॉरी, इतनी बात नहीं होती, उसमें ज़रा कैद शैद हो जाती है, पता लगे वाकई सच्चे हो गए। The application by taxpayer shall be accompanied by an initial proposition of a resolution including offer of tax payment. ले जी, प्रोपोजिशन ये होता है कि आप क्या कमेटी को प्रपोज कर रहे हैं, ठीक है। एप्लीकेशन जब आप देंगे ना बोर्ड को कि सर कमेटी बना दो, इसके अंदर जो है वो केस रिजॉल्व करने की जो है ना प्रोपोजिशन होगी। यानी कि सर देखें, मेरा केस इस वक्त मिसाल के तौर पे ट्राइब्यूनल में चल रहा है, कमिश्नर कहता है कि जी आपकी लाइबिलिटी 120 नहीं बनती, 200 बनती है, मेरा उसका झगड़ा इस बात पे है, चले सर मैं 150 देने को तैयार हूं, मैं 150 देने को तैयार हूं, कमेटी कमेटी मेरा फैसला सुने, मेरा केस सुने, सॉरी फैसला नहीं केस सुने। तो ये आपने प्रपोज करना है कि आप क्या प्रपोज कर रहे हैं, यानी बात सेटलमेंट की तरफ ही जा रही है कि किसी तरीके से चीजों को किनारा लगाया जाए। Board will appoint a committee in 15 दिन ऑफ एप्लीकेशन, आपके एप्लीकेशन देने के 15 दिन के अंदर बोर्ड में अपॉइंट अ कमेटी, बोर्ड एक कमेटी बनाएगी कंप्राइजिंग जिसमें कौन कौन होगा, और रिटायर्ड जज, वो जज जो भाई साहब रिटायर हो गए होंगे, not below the rank of a जज of a high court, sir at least high court के जज हो, वो लेवल होता है ना उन लोगों का। Who shall also be the chairperson of the committee, और यही भाई साहब कमेटी के चेयरमैन भी होंगे। To be nominated by the board from a panel notified by the law and justice division. ये सर कोई इनकी लॉ एंड जस्टिस डिवीजन होती है, ये जितने भी जज हाई कोर्ट के रिटायर हो जाते हैं ना, जो बाद में इन्वॉल्व होना चाहिए चीज़ों में, वो अपने आप को ऑफर कर देते हैं कि सर मैं अवेलेबल हूँ, कल को कोई कमेटी के लिए अप्लाई करेगा ना तो मैं हाजिर हूँ। तो उन जज को लॉ एंड जस्टिस डिवीजन में जो है वो रजिस्टर कर दिया जाता है, और कल को जब कोई बंदा कमेटी के लिए कहेगा कमेटी बना दो, तो उसी डिवीजन में से वो बंदा निकाल के जो है ना वो क्या करेंगे जी, उसको वहाँ पे चेयरपर्सन बना देंगे। आगे चलें। Chief commissioner inland revenue having jurisdiction over the case. लें जी, आपके इलाके का जो चीफ कमिश्नर होगा ना, उसको अपॉइंट किया जाएगा कमेटी के अंदर। आप होंगे कि नहीं देखते हैं। Person to be nominated by a tax payer from the panel notified by the board. और पर्सन जो है वो कोई पैनल होगा, पैनल में से वो बंदे उठा लेगा। और पैनल में कौन कौन होगा? Oh man, oh man, oh man, chartered accountant, man, you know, you know, you, you are comma PRC, man. I am a chartered accountant, man, so I can be nominated, man. Oh, cost and management accountants, man. You are again comma PRC. I'm also cost and management accountant, man. I have two qualifications, man. You know, bro. तो इसका मतलब है दोनों चीजों में आ, आ, ये लोग हो सकते हैं। एंड एडवोकेट्स, वकील भी हो सकते हैं, काले कोट वाले, काला कोट एवं ही नहीं पाया। Having a minimum of 10 years experience. Oh man, कम से कम 10 साल भाई के पास है, हाथ मार, हाथ मार। ओके, तो कम से कम 10 साल का तजर्बा होना चाहिए इन द फील्ड ऑफ, ओ भाई के पास टैक्सेशन में भी है। ले जी, भाई की तो नौकरी लग गई। ठीक है जी, तो इसका मतलब है कि कम से कम 10 साल का तजर्बा होना चाहिए टैक्सेशन की फील्ड में। आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट हो और वकील हो, ठीक है, तीनों में से कोई एक हो तो आपको पैनल में से नामजद किया जा सकता है। The taxpayer shall not nominate a CA or an advocate if the said CA or the advocate is or has been an auditor authorized representative of a taxpayer. Sir, आप टैक्स पेयर जो है वो किसी ca को या किसी एडवोकेट को नॉमिनेट नहीं करेंगे अगर वही चार्टर्ड अकाउंटेंट या वकील आपका ऑडिटर भी है या दूसरे केसेस में आपको रिप्रेजेंट भी करता है। मर्जी है यार तेरी, ठीक है जी, सब अच्छा है। तो इसका मतलब है कि आप अपने ही, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है ना, सामने जो बंदा आपका केस सुन रहा है, ca वाला बंदा जो केस सुन रहा है, वो आपका रिप्रेजेंटेटिव भी है और वो आपका ऑडिटर भी है, तो इसलिए आप उसको रिप नहीं कर सकते। वो फिर कहेगा कि यार ये तो ऑडिटर है, मैं तो इससे पैसे लेता हूँ, फीस लेता हूँ, मैं तो इसका रिप्रेजेंटेटिव हूँ, इसका केस सुनता हूँ, इससे फीस लेता हूँ, तो अगर मैंने इसके खिलाफ ही फैसला कर दिया फिर मुझे फीस क्यों देगा, तो फिर कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है। तो इसलिए आप उसको नॉमिनेट नहीं करेंगे। Officers of the inland revenue service who have retired in B S twenty one और अबव, ये बेसिक स्केल है गवर्नमेंट के स्केल आपको पता है जी, सोलहवें स्केल का, सतारहवें, अठारहवें स्केल का, तो इक्कीसवें स्केल या उससे ऊपर का एफ बी आर का बंदा, ठीक है, मेरे ख्याल में ये कमिश्नर ही होता है, I am not sure about it, लेकिन मेरे ख्याल में ये कमिश्नर ही होता है, इससे नीचे वाले नीचे होते हैं। Reputable businessman nominated by chamber of commerce and industry. Sir chamber of commerce and industry में आपको चैप्टर 15 में जब रिटर्न वाली बात थी ना, वहां पे बता चुका हूं क्या होती है। जितने भी बिजनेसमैन है ना, उन्होंने अपने आप को यहाँ पर रजिस्टर कराया होता है, क्योंकि बिजनेसमैन की कम्युनिटी होती है, इसी में से ये 8-10 लोगों की कमेटी इलेक्ट करते हैं और वही हुकूमत को जाके बताते हैं जी बड़े मसले मसाइल हैं। आजकल जो मसला आप देख रहे होंगे ना चल रहा है कि जी बिजली के रेट्स बहुत ज़्यादा हैं, ये 1 2 4 5 दिन से चल रहा है, वो बेसिकली यही लोग जाके उनको कहते होंगे कि सर जी देखें बिजली के रेट्स हमें वारा नहीं खा रहे हैं, हमारी फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, तो इनको कहें कि रेट कम करें। और वो इसलिए वो आके ना चंद लोग ही, 4 5 6 लोग हैं जो कि आके जो है ना बार बार बात करते हैं, क्योंकि वो रिप्रेजेंटेटिव है उनके, तो वो पूरे पाकिस्तान के बिजनेसमैन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर आप कोई रिप्यूटेबल बिजनेसमैन मियाँ मंशा साहब को कहें आ जाए जी सर मियाँ मंशा साहब आप भी सुने केस, तो फिर ये कमेटी इस तरह से एक पंचायत बना दी जाएगी। ओके, आगे चलते हैं। ले जी, जब कमेटी बनेगी तो क्या होगा? The board shall communicate the order for appointment of committee to the दुखी इंसान जो कि आप हैं, court of law appellate authority. और जिस अदालत में आपका केस होगा ना, अगर कमिश्नर अपील के पास है तो उसको, ट्राइब्यूनल है तो उसको, हाई कोर्ट है तो उसको, जहां पे भी आपका केस होगा उसको फैसला सुना दिया जाएगा कि भाई कमेटी बन गई है। So court of law appellate authority where the dispute is pending and to the concern commissioner. तो सर आपको भी फैसला चला जाएगा, उस अथॉरिटी को भी फैसला चला जाएगा जहां पे आपका केस लगा हुआ है, और कमिश्नर को भी चला जाएगा जिसके साथ आप लड़ाई कर रहे हैं। तो तीनों को चला जाएगा कि भाई कमेटी बन गई है, अब हम सारे अंदर आ जाओ। ओके, लेट आते हो हमजा, शर्म नहीं आती तुम्हें, फिर सो रहे हो। डिसीजन बाय कमेटी, आ तो नहीं, आंखें देख अपनी, हालात तेरे क्या बने हुए। कितने बजे सोया था रात को? दो बजे। मैं भी दो, मैं सवा दो सोया हूँ। अजीब आदमी है यार, आपकी क्या बात है, क्या बात। फिर देख नौकरी भी तो पॉइंट थ्री के थ्री ए में मुझे ही मिली है ना, आपकी क्या बात है। Decision by committee, the committee shall examine the issue. ले जी, कमेटी कागज सफे लेके बैठ जाएगी, माइक्रोसॉफ्ट लेके, माइक्रोस्कोप लेके बैठ जाएगी और केस को एग्जामिन करेगी ऐसे करके। And may if required conduct inquiry, और क्या कहेगी, पता लगाओ कुछ तो गड़बड़ है। सीक एक्सपर्ट ओपिनियन, हमजा जैसे एक्सपर्ट्स को बुलाया जाएगा। हमजा भाई आपकी एक्सपर्टीज की जरूरत है, आपसे बेहतर टैक्स को कोई नहीं जानता, जरा बताएं कि इस नुक्ते में क्या करना चाहिए हमें, ये भी हो सकता है। Direct any officer of inland revenue और any other person to conduct an audit. किसी भी एफबीआर के बंदे को या किसी और फर्म को कहा जा सकता है कि सर जरा इसका ऑडिट तो करें, देखें तो सही, हमें लग रहा है कुछ तो गड़बड़ है। And shall decide the dispute by majority, और सर अक्सरियत से फैसला सुनाया जाएगा। इस कमेटी में जितने लोग होंगे ना, मेरे ख्याल में ऑड नंबर ही होंगे, तीन पाँच सात, क्योंकि अगर इवन हो गए, तीन तीन बराबर हो गए, मसला पड़ जाएगा, तो शायद ऑड होंगे, अभी तक जितना पड़ा शायद ऑड होंगे। तो पांच लोग हैं तो तीन ने अगर फैसला दे दिया फेवर में तो फेवर में हो जाएगा, अगर तीन ने अगेंस्ट दे दिया तो अगेंस्ट में हो जाएगा। लेकिन ये काम इन्होंने कितने दिनों में करना है? इन पैंतालीस दिन। सर ये, ये कोई तरीका नहीं है। कहाँ आप कमिश्नर अपील के पास एक सौ बीस दिन ख्वार होंगे, कहाँ आप वो, अ, एपेलेट ट्रिब्यूनल में एक सौ अस्सी दिन ख्वार होंगे, तो बेहतर है पैंतालीस दिन में पंचायत से ही फैसला करा लें। In forty five days of its appointment, extendable by another fifteen days for the reason to be recorded in writing. तो मजीद पंद्रह दिन एक्सटेंड किया जा सकता है, वजूहात आपने लिख देनी है। ठीक है, अभी तक बिल्कुल सही जा रहे हैं। Is the committee decision a precedent? The decision by the committee shall not be cited or taken as a precedent in any other case or in the same case for a different tax year. वो कहता है कि भाई ये जो कमेटी फैसला सुनाएगी ना सर, बस वो यहीं तक रहेगा, किसी और अदालत में, किसी और कमिश्नर अपील के पास, किसी और एपेलेट ट्रिब्यूनल में आप ये नहीं कह सकते कि देखें जी उस पंचायत ने ये फैसला दिया था तो आप भी ये फैसला दें। वो कहता है ये प्रेसिडेंट नहीं है, इसको आप एग्जाम्पल नहीं बना सकते।
बस ये इसी केस का फैसला है। ओके, तो भाई ये जो कमेटी का फैसला होगा ये प्रेसिडेंट या, अ, एविडेंस के तौर पे कंसिडर नहीं होगा किसी और केस में, और in the same case for a different tax year. Sir हो सकता है एक बंदे के खिलाफ 2021 का भी केस चल रहा हो, 2022 का भी केस चल रहा हो, उसने अभी क-, पंचायत के सामने 2021 का केस रखा है, 2021 में कमेटी ने कह दिया चलो ठीक है जी तुम्हारा 150 ही बनता है, तो ये बंदा फिर ट्राइब्यूनल में, जिस ट्राइब्यूनल में हो सकता है 22 का केस ट्राइब्यूनल में हो, क्योंकि आपने साल भी बताना होता है ना कि किस साल का केस आप एडीआरसी में ले जा रहे हैं, तो अगर आपके दो केस ट्राइब्यूनल में चल रहे हैं तो आपने एक केस ले गए एडीआरसी में, एडीआरसी ने यह फैसला दे दिया, तो आप वापस आके ट्राइब्यूनल में ये नहीं कह सकते कि देखो भाई 21 के लिए ना उसने मेरा ये फैसला दे दिया तो तुम भी ये फैसला दो। वो कहता सॉरी भाई, कम-, कमेटी का फैसला किसी तरह से काबिल कबूल कहीं और पे नहीं है, it can not be taken as a precedent. ये भी ले जाओ फिर उधर उनसे ही करा लो, हमारे पास क्या करने आए हो, ठीक है। तो किसी और टैक्स ईयर में अगर सेम केस चल रहा होगा तो वहां पे भी इसकी एग्जाम्पल इस्तेमाल नहीं हो सकती, ठीक है जी जनाब।
सर ये कोर्ट का हमने एक पढ़ा था कि इसमें अगर पिछले कोई का कोई भी केस होता है तो फिर उसके रिलेटेड जो भी केस होंगे वो फिर आगे भेज दिए जाएंगे कि जैसा कोई भी केस आए तो आप इसी के रिलेटेड आप
जी जी आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया।
तो फिर ये इसमें हम इसमें प्रेसिडेंट क्यों नहीं?
बस सर असल में पंचायत के अंदर उनको शायद यकीन नहीं होगा कि पता नहीं सही फैसला करते हैं कि नहीं, शायद इसीलिए वो कह रहे हैं कि आपने ये फैसला किसी और पे अप्लाई नहीं करना, ठीक है। अब पाकिस्तान में प्रैक्टिकल भी तो ये पंचायत लगती है ना, गांव देहातों में यही होता है। तो अब क्या उसके फैसले भी अदालतों में होना शुरू हो जाए कि जी देखें उन्होंने ये किया था तो ये कर देते हैं, तो वो नहीं होता ना। अब देखें वहां पे तो कुछ फैसले ऐसे भी होते हैं जो बड़े ऑड किस्म के होते हैं, तो फलाने को मार दो, होता है ना ऐसे अक्सर हम पढ़ते हैं कि जी, कि जी उस, उसने पंचायत ने फैसला दिया कि फलाने को मार दो। अब ये कोई फैसला अदालत में लेके जाके अगर आप कहें कि देखो जी उस पंचायत ने फैसला दिया था कि उसको मार दो, आप भी कहें कि मार दो, कहेगा ऐसा नहीं होता भाई। तो वो इतने कोई ऑथेंटिक नहीं है कि उनके फैसले कि आप उनको बकाया जगहों पर भी इंप्लीमेंट कर सकें, इसलिए शायद वो ये कहना चाह रहे हैं। आगे चलते हैं, स्टे ऑफ टैक्स रिकवरी। ओ सर टैक्स रिकवरी तो रह ही गई। The tax recovery shall be stayed on constitution of a committee. नहीं जी, कमेटी बनेगी तो टैक्स रिकवरी को स्टे मिल जाएगा till the earlier of decision of the committee. Committee के फैसले तक आपको स्टे मिलेगा या फिर टिल इट्स डिसोल्यूशन कमेटी के डिसॉल्व होने तक मिलेगा। आगे चलें, कमेटी डिसीजन बाइंडिंग, क्या कमेटी का फैसला खत्मी होगा? The decision of the committee shall be binding on the commissioner, commissioner पे बाइंडिंग होगा। If aggrieved person being satisfied with the decision has withdrawn the appeal pending before the court of law appellate authority. ले जी, कमेटी ने जो भी फैसला दे दिया तो कमिश्नर उस फैसले को मानने का पाबंद होगा अगर टैक्स पेयर अदालत से या अपीलेट अथॉरिटी से जहां पे भी केस चल रहा था वहां से विदड्रॉ कर ले।
ठीक है जी, आप कमिश्नर अपील के पास गए थे और बाद में कमेटी में चले गए, कमेटी ने फैसला दे दिया, तो आप कमिश्नर अपील से अपना केस विड्रॉ करा लेंगे। ठीक है जी, ये काम आपने करना है। And has communicated the order of withdrawal to the commissioner, और जो आपने कमिश्नर अपील से केस विड्रॉ किया ना, आपने राइटिंग में कमिश्नर को बताना है कि कमिश्नर मैं अपना केस विड्रॉ करता हूँ। तो अगर ये काम आप कर लेंगे तो कमिश्नर आपकी ये कमेटी का फैसला मानने का पाबंद होगा। If withdrawal order is not communicated to the commissioner in 60 days of the service of decision of the committee, sir committee ने आपको फैसला दे दिया था, आप 60 दिन के अंदर अंदर कमिश्नर अपील से केस निकलवा नहीं सके, the decision of the committee shall not be binding on the commissioner. इसका मतलब है कि जो आपने अपना केस विड्रॉ करना है ना, वो 60 दिन के अंदर अंदर विड्रॉ करना है। अगर आपने ना विड्रॉ किया तो फिर कमिश्नर कहेगा कि सॉरी भाई, कमेटी का फैसला अब मेरे ऊपर बाइंडिंग नहीं है, अगर आप 60 दिन के अंदर अंदर विड्रॉ कर लेते तो मेरे ऊपर ये बाइंडिंग होता। The commissioner shall also withdraw the appeal if any pending before any court of law appellate authority in respect of dispute within 30 days of communication of order of the withdrawal by the aggrieved person to the commissioner. तो जब टैक्स पेयर अपना केस विड्रॉ कर लेगा और उसकी इंटीमेशन कमिश्नर को दे देगा, तो कमिश्नर भी अपने केसेस आपके खिलाफ विड्रॉ कर देगा 30 दिन के अंदर अंदर। तो इसका मतलब है शुरुआत आपने करनी है। आपने कमेटी का फैसला अगर मान लिया और 60 दिन के अंदर अंदर विड्रॉ कर लिया तो सर कमिश्नर भी 30 दिन के अंदर अंदर सारे केसेस विड्रॉ कर देगा। द दुखी इंसान shall pay tax in the time decided by the committee. तो कमेटी ने जो टैक्स डिसाइड किया आपको फिर वो पे करना पड़ेगा। And all previous decisions order against him shall stand modified, और पुराने जितने भी फैसले होंगे वो कमेटी वाले फैसले की रोशनी में बदल दिए जाएंगे। और ठीक है, आसान ही है ना पंचायत, मुश्किल तो नहीं है। If the committee fails to decide within 60 days, committee के पास 45 दिन का टाइम है फैसला सुनाने को, और 45 दिन को मजीद 15 दिन एक्सटेंड किया जा सकता है, ऊपर पड़ा था। 60 दिन के अंदर कमेटी फैसला ना सुना सकी, the board shall dissolve the committee, तो बोर्ड इस कमेटी को ही खत्म कर देगा। इतने नाअहल, इतने नाअहल, and the matter shall be decided by the relevant court, और केस वापस उसी कमिश्नर अपील या ट्राइब्यूनल या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के पास वापस चला जाएगा। और ये जो दिन केस यहाँ पे चलता रहा होगा वहां पे ये दिन काउंट नहीं होंगे। ये वो बात थी जो पढ़ते रहे हैं, ठीक है। Communication of resolution order, the board shall communicate the resolution order of committee to the दुखी इंसान, court appellate authority and the commissioner. तो जैसे कमेटी बनने का फैसला सुनाया गया था, वैसे ही कमेटी डिसॉल्व होने का फैसला दुखी इंसान को सुनाया जाएगा, अदालतों को सुनाया जाएगा और कमिश्नर को सुनाया जाएगा। On the receipt of the order of resolution, the court of law, the appellate authority shall decide the appeal within 6 months of the communication of the said order. ले जी, जब आपने कमेटी डिसॉल्व करने का फैसला सुनाया कमिश्नर अपील को, तो उसके बाद 6 महीने के अंदर वो केस सुन के फैसला सुनाएंगे। देखें सर कितनी ज्यादती है। कमिश्नर अपील के पास 120 दिन है भाई, याद है? याद है 120 दिन है। हाँ, एक्सटेंड किया जा सकता है 60 दिन, अगर आपने सौ दिन वहाँ पे केस सुना और सौ दिन के बाद आप पंचायत में चले गए, पंचायत ने भी फैसला ना दिया, डिसॉल्व हो गया, तो सर जब फै-, फैसला आएगा ना कमिश्नर अपील के पास वापस के जी डिसॉल्व हो गई है कमेटी, वहाँ से फिर छः महीने मिल गए उसको, फिर छः महीने में फैसला दे। ओके, गजब बेइज्जती है। आगे चलें। The board will prescribe remuneration. Oh man, ये तो काम की बात रह ही गई थी, मैं जरा देख लूं कि मुझे जो थ्री ए में तनख्वाह मिलनी है वो कितनी होगी। The board will prescribe remuneration for members of the committee other than the chief commissioner. वो कह रहा है चीफ कमिश्नर के अलावा जितने भी मेंबर्स होंगे ना उनकी जो तनख्वाह होगी ना वो बोर्ड बताएगा। सर चीफ कमिश्नर को तनख्वाह नहीं देंगे सर, वो ऑलरेडी सरकार से लेता रहा है, इसी बात के तो पैसे लेता है कि जी तुम्हें कमेटीज में डाला जाएगा, तुम्हें और बाकी काम किए जाएंगे। ठीक है जी, तो सर आप बन जाए ना ca और दस साल का तजर्बा ले लें, मैं कहता हूँ स्कोप ही स्कोप है, पंचायत में आप भी होंगे, तो सीधे फैसले दीजिएगा, इसकी गर्दन उतार दो, आपने ऐसे ही फैसले देने, इसको करंट लगा के मार दो, अजियत दे के आपने फैसले देने। अजीब लोग हैं यार। The board will make rules for this section. ठीक है जी, एफ बी आर ही बनाता है और कौन बनाता है। हाँ जी, पंचायत में कोई सवाल किसी का? अच्छा, पेपर में पंचायत ना लिखाइएगा, alternate dispute resolution committee A D R C. कोई सवाल? हाँ भी हमजा, कोई सवाल? चश्मा किधर है तुम्हारा, टूट गया यार? यार दो चश्मा रखा करो ना। तो कैसे टूटा है, कैसे टूटा है चश्मा, कैसे टूटा है? ठहर तो जा जी, शुआएं निकलती हैं उसकी आंखों से, ज्यादा पढ़ लिया।
इलम की रोशनी ज़्यादा चली।
हाँ जी, बस टूट गया। नहीं बस कैसे टूट गया, मेटल का था कि प्लास्टिक का था? हाँ मेटल का तो टूट ही जाता है। देखो प्लास्टिक का जो चश्मा होता है ना, ये देखो ये ऐसे भी हो जाता है। अच्छा ये टूटा हुआ है, ये कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, ये टूटा हुआ है, ये भाई ने जुगाड़ लगाई हुई है। भाई के बाद दूसरा चश्मा है वो याद ही नहीं रहता, और ये पिछले कोई दो महीने से ऐसे है, ये जिस दिन पूरा उतरेगा ना फिर ही वो निकलेगी ऐनक। ये बड़ा मसला है। चार्टर्ड अकाउंटेंट है ना, कंजूसी तो आपको पता है, बजटिंग कूट कूट के भरी होती है। एनीवे छोड़ें, दफा करें जी। नहीं सर हो जाती हैं, लेकिन सॉरी अभी इसमें इतनी वो इजाज़त नहीं है। बर्डन ऑफ प्रूफ, हाँ जी, साबित करने का बोझ किस पे होगा? If tax payer files, यार ये काट देना चश्मे वाली बात। If tax payer files an appeal, अगर टैक्स पेयर अपील फाइल करता है, it is the liability of tax payer. ओ तेरी है, ले जी अब देखें हो क्या रहा है। वही घिसी पिटी बात कोई दो सौवीं दफा हम करने लगे हैं। भला कौन सी? Return submit, assumed assessment order, Notice of audit, show cause और अमेंडेड असेसमेंट ऑर्डर। 120 नहीं 200, ये कह रहा है कमिश्नर। अब जब आप कमिश्नर अपील के पास जाएंगे, किसने साबित करना है कि ये 200 नहीं बनता 120 बनता है, आप या कमिश्नर? बताएं कौन साबित करेगा कमिश्नर अपील के पास, ट्राइब्यूनल के पास, हाई कोर्ट के पास कि ये 200 नहीं बनता, ये 120 बनता है? आप ही करेंगे ना, और कौन करेगा, पड़ोसी तो नहीं करेगा आके। If tax payer files an appeal, अगर टैक्स पेयर अपील फाइल करता है, it is the liability, it is the जिम्मेदारी ऑफ टैक्स पेयर टू प्रूव, यह साबित करना that in the case of assessment order, जहां पे पैसों की बात हो रही है, टैक्स की बात हो रही है, the assessment order does not correctly reflect the tax liability, कि असेसमेंट ऑर्डर जो है वो टैक्स लायबिलिटी सही से नहीं बता रहा। आपने साबित करना है सर ये 200 नहीं है 120 है। और इन अदर केसेस, और दूसरे मामलात में, that the decision is erroneous, कि ये फैसला तो गलत है, मैं जॉन सीना का रिप्रेजेंटेटिव थोड़ी हूं, आपने साबित करना है कि आप नहीं है, ठीक है, तो ये आपके ऊपर जिम्मेदारी होगी। अब कैसे करेंगे ये हमें नहीं पता। सवाल, एनी क्वेश्चन? लें जी, वो आ गया जिसका सबको इंतजार था, हमारा आखिरी सेक्शन ऑफ चैप्टर 15। लेकिन अभी एक दो बातें वो पीछे आपको याद है, वो टेबल शेबल छुड़वाए हुए हैं, वो बातें करनी है अभी, फिर इसके पास पेपर भी करने हैं। तो बाकी 5 दिन क्या करेंगे हम? लॉसेस तो 2 दिन में हो जाएगा दोस्त, फिर बाकी 3 दिन क्या करेंगे? 3 दिन जमा 2 एक्स्ट्रा क्लासेस, 5 दिन ही हो गए, तो 5 दिन क्या करेंगे? आए पास पेपर वो 2 दिन में हो जाएंगे, 3 दिन क्या करेंगे? ए ओ पी वो 1 दिन में हो जाएगा, 2 दिन क्या करेंगे? बिजनेस के सेल वाला वो 1 दिन में हो जाएगा, 1 दिन क्या करेंगे? और फाट ही मैन फाट ही करेंगे 1 दिन।
सर ये बोर्ड रूल्स बनाते हैं, रूल्स इम्प्लीमेंटेशन
सर बोर्ड रूल्स बनाता भी है और उस पर इंप्लीमेंटेशन भी करता है।
चैप्टर थ्री में।
नहीं सर देखें, कानून कुछ और है, रूल्स कुछ और हैं। रूल्स दो तरह के होते हैं, एक होते हैं प्रोसीजरल रूल्स, एक होते हैं कानूनी रूल्स। अब जैसे वो रेजिडेंट के रूल्स थे, आना जाना काउंट होगा, वो कानूनी बनाता है, लॉ बनाता है। लेकिन जो प्रोसीजर होता है ना कि जी अगर आपने सेल टैक्स रिटर्न भरनी है तो उसका तरीकेकार क्या होगा, कहाँ कैसे भरेंगे आप, कौन सी इनवॉइस पहले अपलोड करनी है, कौन सी बाद में करनी है, ये ऑपरेशनल किस्म के फैसले हैं, ये एफबीआर करेगा। आगे चलें, assessment giving effect to an order, it's very easy. या आपको याद होगा कि सेल टैक्स में भी एक आया था assessment giving effect to an order, हमने वो भी छोड़ दिया था। इसको ना अपील इफेक्ट भी बोलते हैं, assessment giving effect to an order को अपील इफेक्ट ऑर्डर भी बोलते हैं। अच्छा जी, बात बस आपने इतनी सी ज़हन में रखनी है, भला क्या बात यह है कि जब कमिश्नर अमेंडेड असेसमेंट देगा ना, तो आप उस फैसले के खिलाफ चले जाएंगे अपील में, और जब आप अपील में जाएंगे तो अपील में हो सकता है फैसला आपके हक में हो जाए। तो अगर आपके हक में फैसला होगा ना, तो उस फैसले की रोशनी में ना कमिश्नर एक और असेसमेंट ऑर्डर निकालेगा, जिसको हम अपील अपील अफेक्ट ऑर्डर कहते हैं। तो जो भी अथॉरिटी, चाहे वो कमिश्नर अपील हो, चाहे वो ट्राइब्यूनल हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, वो जो भी फैसला दे, उस फैसले की रोशनी में कमिश्नर ने एक ऑर्डर जारी करना होता है, उसको कहते हैं अपील इफेक्ट ऑर्डर। बस ये बात इसके अंदर लिखी हुई। अब वो कहता है जी पहले देखते हैं कि ये ऑर्डर क्या है। A tax payer filed a return for tax year 2010 at 6 lakh, assumed assessment order is issued 6 lakh, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद ऑडिट स्टार्ट हुआ एंड शो कॉज नोटिस, ये भी आपको पता है ऐसे ही हुआ है, और कमिश्नर ने अमेंडेड असेसमेंट ऑर्डर दे दिया 9 लाख। आप चले गए अपील में। The tax payer filed an appeal, commissioner appeal में गया, अब ट्राइब्यूनल में गया, the case is now pending in high court, अभी आप हाई कोर्ट में मौजूद हैं। High court decided that income is 8 lakh, decide हो गया कि इनकम 8 लाख है। Commissioner and tax payer decided not to file an appeal against the court order. अब आपने फैसला किया, अब आप सुप्रीम कोर्ट नहीं जाएंगे। Now commissioner will issue an assessment giving effect to a court order, it is also called as appeal effect order. तो वो इस 8 लाख की रोशनी में एक नया असेसमेंट ऑर्डर जारी करेगा कि शौकत तुम्हारी इनकम 6 लाख से बढ़ा के 9 लाख नहीं बल्कि 8 लाख कर दी गई है हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में। ठीक होगी बात भाई, ये बात है। अब यही फनकारी आगे लिखी हुई। टाइम लिमिट क्या है जी अपील इफेक्ट ऑर्डर इशू करने का? Where an assessment order is to be issued after an appellate order, the commissioner shall issue appeal effect order within 2 years from the end of the financial year in which the appellate order is served. Appellate order होता है ये जो अपील वाली अथॉरिटीज होती है ना, जब ये फैसला सुनाती हैं, 24, 25, 26, 27, मिसाल के तौर पे 24 पे कोर्ट ने फैसला सुनाया कि इसकी इनकम इतनी नहीं इतनी बनती है, जिस जहां पे भी आपका केस था, और अब आप आगे जाने का नहीं सोच रहे, आगे अपील करने का नहीं सोच रहे, तो सर जिस साल फैसला आया उस साल के आखिर से 2 साल का टाइम है जिसमें कमिश्नर ने ये अपील इफेक्ट ऑर्डर जो है वो इशू करना। Time limit for appeal effect order in case direct relief is provided. Where direct relief is provided by the appellate authority, sir direct relief भला क्या होता है? डायरेक्ट रिलीफ होता है अगर टैक्स पेयर को फायदा पहुंचा दिया जाए, ठीक है, अगर असेसमेंट ऑर्डर में टैक्स पेयर के हक में फैसला दे दिया जाए तो इसको डायरेक्ट रिलीफ कहते हैं। Where direct relief is provided by the appellate authority, the commissioner shall issue appeal effect order within 2 months of the date of the appellate order is served. तो बस ये तो बड़ी सिंपल बात है, इसमें तो साल भी नहीं मैं बना सकता।
तो अगर मिसाल के तौर पे ये छब्बीस को हुआ है ना, तो ये दो महीने ही कहीं पे होंगे ऐसे करके। अब दो महीने में कैसे बनाऊँ, ठीक है। तो दो महीने के अंदर अंदर उन्होंने आपको अपील इफेक्ट ऑर्डर देना है। Very easy. Time limit for issuing order by commission in case an assessment is set aside. Set aside, set aside होता है कि वापस भिजवा देना। Where an assessment order has been set aside by any appellate authority, case वापस भिजवा दिया गया। दोबारा सुनो, the new assessment order will be passed within one year from the end of the financial year in which the appellate order was heard. तो सर ये देखिए, अगर केस फैसला आपको इस साल सुनाया गया ना, तो इस साल के आखिर से एक साल, इसके अंदर अंदर फिर उन्होंने आपको अपील इफेक्ट ऑर्डर देना है। That limit will not apply if taxpayer has filed an appeal against the order. ठीक है, अपील में आप आगे जा रहे हैं फिर तो नहीं ना, क्योंकि हमारा तो ये अपील इफेक्ट आता ही तब है जब आप आगे मजीद अपीलों में नहीं जा रहे होते। अगर आप मजीद अपील में जा रहे हैं फिर तो नहीं बन सकता ना, ठीक है। अगर आपने मजीद अपील में जाना है फिर नहीं निकलता यह, ये तब निकलता है जब दोनों फैसला कर लें कि अब हम ना, हमने आगे अपील नहीं करनी, वह यहीं पर रोक देना है, फिर अपील इफेक्ट आता है। क्योंकि एक ही दफ़ा बनेगा ना, ये तो नहीं है कमिश्नर अपील का अलग बनेगा, फिर ट्राइब्यूनल का अलग बनेगा, हाई कोर्ट का अलग बनेगा। वो कहेगा भाई एक दफ़ा पहले डिसाइड कर लो झगड़ा कहाँ तक लेके जाना, जहाँ तक झगड़ा जाएगा वहाँ तक का अपील इफेक्ट एक ही दफ़ा निकला है। Where an assessment order has been set aside modified, the proceedings may commence from the next stage. ले जी, अगर अदालत ने केस वापस भिजवा दिया ना कि भाई दोबारा सुनो, तो सर क्या शुरू से दोबारा कार्रवाई का आगाज होगा या जो सुन लिया वो सुन लिया उसके आगे बात बढ़ेगी? जाहिर बात है जहाँ तक केस सुन लिया उसके आगे बात बढ़ेगी ना। कमिश्नर ने कुछ काम तो किया हुआ ऑलरेडी, आगे कमिश्नर अपील ने कहा है या ट्राइब्यूनल ने कहा है कि कमिश्नर तुमने ठीक नहीं सुना, दोबारा सुनो, तो जाहिर बात है कमिश्नर अब जो चीज़ें पहले कर चुका है दोबारा तो नहीं करेगा, वो नई आगे से शुरू करेगा। It will not be necessary to reissue any notice which was already issued. तो वो कहता है कि अगर आपका नोटिस ऑफ ऑडिट इशू हो चुका है ना, दोबारा इशू करने की जरूरत नहीं है, बस ठीक है, कोई मसला नहीं, उसी ऑडिट के नोटिस की रोशनी में मजीद डाटा मंगवा लो। और to refurnish any return which was already furnished, और जो डॉक्यूमेंट ऑलरेडी टैक्स पेयर ने बना दिया है आप भी उससे ना मांगे कि भाई मजीद मुझे रिटर्न जमा करा के दो, बस उसने करा तो दिया एक दफा, खत्म हुई बात, तो ठीक है, ओके। दो बातें हो सकती हैं, केस चल रहा है अदालत में, पता नहीं कौन है ये, I don't know him, all characters are purely fictitious, any resemblance is purely coincidental. Nawaz Sharif साहब हैं कोई, इनका केस चल रहा है अदालत में, मसला यह है कि सौ रुपया बैंक में आया, समझ नहीं आ रही इनकम किसकी है, ओके। तो सर वो आगे क्या बात करता है जी, अगर अच्छा केस दो हज़ार तेईस का चल रहा है, नोटिस दो हज़ार तेईस का आया होगा, जाहिर बात है रिटर्न दो हज़ार तेईस की होगी ना, नोटिस दो हज़ार तेईस का होगा, शो कॉज दो हज़ार तेईस का होगा, अमेंडेड असेसमेंट दो हज़ार तेईस का होगा, नवाज शरीफ साहब अपील में चले गए होंगे और अपील वालों ने साबित कर दिया होगा कि ये सौ रुपए आपके ही हैं, लेकिन ये दो हज़ार तेईस में नहीं आएँगे, ये तो चौबीस में आएँगे।
ये अदालत ने फैसला दे दिया कि इनकम आपकी है, हाँ तेईस की नहीं है, चौबीस की है। अब मुझे बताएं, सारी कार्रवाई तो 2023 की हो रही है, क्योंकि tax year is very important भाई, आपको जितने भी नोटिस आते हैं ना उसके ऊपर टैक्स ईयर मेंशन हुआ होता है। अब नवाज शरीफ साहब कहेंगे खुदा के बंदो, रिटर्न जमा कराई तेईस की, एज्यूम्ड असेसमेंट आया तेईस का, नोटिस ऑफ ऑडिट आया तेईस का, शो कॉज आया तेईस का, अमेंडेड असेसमेंट आया तेईस का, अपील गई तेईस की, सारा कुछ तो तेईस का हो रहा है, और तुम चौबीस कैसे अमेंड कर सकते हो? और चौबीस की भी तो पहले ये सारी कार्रवाई पूरी करो ना, फिर आओ। बात समझ आती है? ऐसे लोगों के लिए लॉ ने लिखा हुआ है, if due to an appellate order, अगर किसी भी अदालत के फैसले की रोशनी में any income is reclassified from the taxable income of a tax payer from one year to another year. Sir क्या ये इनकम एक साल से दूसरे साल में रिक्लासीफाई हो गई है? नीचे आइए, the assessment issue order issued for other year is assumed to have been issued as a result of the order of appellate authority. वो कहता है नवाज शरीफ साहब हमें मत सिखाएं कि जी ये सारी कार्रवाई पूरी करो, हम क्या छह साल लगा दें। हम एज्यूम हो गया कि इस साल का भी अमेंडेड असेसमेंट ऑर्डर निकल आया, तो सर ठीक है, एपेलेट अगर कह रहा है कि जी तेईस की बजाय चौबीस की इनकम है, तो आप ये नहीं कह सकते पहले चौबीस की सारी बातें पूरी करो फिर फैसला दो। कहेगा अगर मैंने क्लासिफाई कर दिया ना तो चौबीस भी अमेंड हो गया, मेरे पास है पावर। बात समझ आई? तो इसका मतलब है कि एपेलेट अथॉरिटी अगर इनकम रिक्लासीफाई करती है दूसरे साल में तो दूसरे साल की ये सारी चीजें बाईपास हो जाएंगी। ठीक होगी बात? ये बात समझ आ गई? अच्छा ये तो चले ठीक है, समझ आती है। लॉ मेकर ने कहा, सॉरी एपेलेट ट्राइब्यूनल ने कहा कि मान लिया ये इनकम नवाज शरीफ साहब की नहीं है, बरी हो गया, ये इनकम तो शहबाज शरीफ साहब की है। शहबाज तेरी परवाज से जलता है जम, जमाना सारा या सारा जमाना जो भी है। तो भाई अब मुझे बताइए कि शहबाज शरीफ साहब ना लेने में ना देने में, वो तो नवाज शरीफ साहब को देख देख के हंस रहे थे, आए अज्यूम्ड असेसमेंट, आए नोटिस ऑफ ऑडिट, आए शो कॉज, और लेवल अमेंडेड, ओ अपीलें चल रही है, वो देख देख के खुश हो रहे थे। और एक दिन अचानक से ये फैसला आया एपेलेट ट्राइब्यूनल का या हाई कोर्ट का, जिधर भी केस चल रहा है, कि शहबाज शरीफ साहब ये इनकम तो आपकी है। वो कहेंगे ओ भाई क्या मुझे कोई नोटिस आया, क्या मुझे कोई शो कॉज आया, क्या मुझे कोई अमेंडेड असेसमेंट आया, मुझे तो तुम कुछ बताया ही नहीं तुमने, ऐवें मेरी इनकम है। कह सकते हैं ना, बिल्कुल कह सकते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए लॉ ने लिखा हुआ है, if due to an appellate order any income is reclassified from the taxable income of one tax payer to another tax payer, तो नवाज शरीफ साहब की टैक्सेबल इनकम से निकल के शहबाज शरीफ साहब की टैक्सेबल इनकम में चला गया। The assessment order issued for other year is for other tax payer, I am sorry, for other tax payer is assumed to have been issued as a result of order of the appellate authority. Sir फिर ये सब कुछ बाईपास हो जाएगा। और ये भाई मैं आपको बताऊं, हो सकता है आपके पड़ोसी का केस एफबीआर में चल रहा हो और एक दिन आपको नोटिस आ जाए, भाई ये तो आपकी इनकम थी, दें टैक्स। आप कहेंगे वो किधर से? तो कहेगा सर देखें इनकम जो है ना रिक्लासीफाई हो गई है आपके पास। तो अब आप ये नहीं कह सकते नोटिस तो आया नहीं, शो कॉज तो आया नहीं, सर सब खत्म। इस 124 के 5 में एपलेट अथॉरिटी के पास इख्तियार है कि वो सब कुछ बाईपास करके आपको फैसला जारी कर दे। हाँ अपील आप कर सकते हैं, वो आपके पास इख्तियार है, अपील तो आप कर ही सकते हैं, ठीक है, लेकिन बहरहाल ये सारी चीजें बाईपास हो जाएंगी।
मिस्ट्री तो अभी भी बनी हुई है।
क्या चीज
मिस्ट्री तो अभी भी बनी हुई कि वजह क्या है कि आप अनदर रिक्लासीफाई दूसरे ईयर में करते हैं या
सर? अगेन ये कल बात हमने पढ़ी थी कि जजमेंट डिटेल आती है, पूरी लॉजिक के साथ आपको फैसला सुनाया जाएगा। ये नहीं कहा जाएगा बस आपकी इनकम सौ रुपया बढ़ गई है, नो, सारी लॉजिक्स होंगी, सारे एविडेंसेस होंगे, ठीक है। तो बात समझ आती है
जैसे अभी आपने बताया कि दूसरे बंदे को अगर ना कोई शो कॉज नोटिस आया तो फिर उसके पास कैसे रिक्लासीफाई हो जाएगी?
सर? एक मिनट देते हैं लिजा भाई, ठीक है जी, चलें आगे चलते हैं।
क्या बात है।
क्या हुआ, कुछ हुआ? क्या हुआ?
आवाज़ नहीं।
वो यार असल में ना वो मेरे ना डॉक्टर की अपॉइंटमेंट है साढ़े दस, तो मैं ना दूसरी टैक्स की क्लास असल में नहीं लेनी, इसलिए मैं अभी रिकॉर्ड करा के ना उनको ऑनलाइन दे दूंगा। तो मैं बस घंटे के लिए जाना है, फिर मैं आ जाऊंगा इंशाल्लाह। चलें जी पॉइंट नंबर सिक्स जी। क्या हुआ? सॉरी, नहीं नहीं वो तो मैंने आपके जब आप लेट आए थे ना तो मैं आज टाइम पे आ गया था, टाइम पे नहीं, थोड़ा थोड़ा कम लेट आया था, टाइम पे नहीं कम लेट, तो इसलिए वो ना वो मैंने बता दिया था कि वो चूंकि आज प्री रजिस्ट्रेशन हैं और मुझे उम्मीद है कि आप चार चार पेपर रजिस्टर कराएंगे। आज चार वालों की है ना, तीन से ज़्यादा वालों की, तीन या तीन से ज़्यादा यार।
तीन चार।
हाँ तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग सवा दो वाले नहीं हैं, आप लोग चार चार रजिस्टर कराएंगे, ठीक है। तो इसीलिए जो है ना वो मैंने कहा, वो उन्होंने भी कहा कि यार वो टाइम ही वही है, तो ऐसे बेचारे ना फिर ख्वार हो जाएंगे। तो फिर मैंने कहा चलो आवाम की जनता की पुरजोर ख्वाहिशात पर हम आज की क्लास पेंडिंग कर देते हैं। तो सैटरडे वाली तो होगी होगी, बाकी इस क्लास को अगले वेडनेसडे पे ले जाएंगे। टेस्ट कर लिया सर, वो मैं चेंज नहीं कर सकता क्योंकि वो मैं कमिट कर चुका था। आए जी पॉइंट नंबर सिक्स पे बातें करा लो इससे, पढ़ने की दफ़ा इसकी आंखें बंद हो रही होती हैं, चश्मा तोड़ दिया, अब महीना चश्मा नहीं बनाएगा और जाके पेपर में कहेगा चश्मा नहीं था, रिजल्ट आएगा सबको कहेगा चश्मा टूट गया था, चश्मा टूट गया था। ना तू अगर मुझे नज़र आया ना पहले चार पेपर में कहीं पे भी मंडलाता हुआ, फिर तू देखी, मैं जो बता रहा हूँ।
आगे चलें। Where appeal effect order is to be issued, general time limits for issuing assessment order will not apply. Sir देखें, आपको पता है अदालतों में तो फैसले बहुत सालों तक चल जाते हैं, तो सर ये वाली टाइम लिमिट्स अप्लाई नहीं होंगी, क्योंकि अपील इफेक्ट ऑर्डर भी असल में अमेंडेड असेसमेंट ऑर्डर की तरह ही होता है। तो वो कह रहा है कि भाई जनरल टाइम लिमिट्स अप्लाई नहीं होंगी। फिर जब भी फैसले आएंगे ना, तो ये जो ऊपर वन, फोर और टू में टाइम लिमिट्स पड़े हैं ना, फिर ये अप्लाई होंगे। बस ठीक है, इसमें तो कोई मुश्किल बात नहीं थी। In case of an assessment order passed under section 124, the tax payable shall become payable immediately. तो ठीक है जी, अगर अदालत ने आपके खिलाफ फैसला दे दिया कि जी सौ रुपया टैक्स पे करो और कमिश्नर ने अपील इफेक्ट भी इशू कर दिया है, तो आपने उसी वक्त टैक्स पे करना है फौरन। ये सारी बातें जो तस्वीरों में टाइमलाइंस थी ना, जो ये बनाई हुई हैं, ये लिखी हुई है। हो एक सौ चौबीस है, वो आ गया जिसका सबको आखिरकार ये चैप्टर भी खत्म होने को है और कोर्स भी इंशाल्लाह खत्म होने को है। अच्छा, कोर्स वैसे आपका ना कॉन्सेप्चुअली शायद कल ही खत्म हो जाए, क्योंकि कल आपको मैंने लॉसेस सारा पढ़ा तो देना ही है, रूल्स तो पढ़ा देने हैं, फिर सवाल आते हैं, प्रैक्टिस ही है उसकी, फिर वही चलेगी चार पाँच छः दिन, लेकिन वो अटेंड करनी है आपने, इकतीस तक आपने लाजमी आना, ऐसे नहीं है कि जी बस फारग करा दें, क्योंकि न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस अभी थोड़ी थोड़ी मुझे लगता है ए ओ पी में कसर है। ठीक है, आपके लिए तो वैसे हर चैप्टर में कसर है जी। आर वन में आना है आपने, आर वन में कब तक आना है यार? ये कंफर्म है कि तीन तक तो नहीं कर रहे सर? अगर तीन तक कर रहे हैं ना तो मैं दो एक्स्ट्रा क्लासें भी ले लूँ और आपको सैटरडे तक भी बुला लूँ।
सर आपका क्या
रोज घंटा एक्स्ट्रा पढ़ा देते हैं।
कौन? अच्छा वो हाँ बता रहे थे कल मुझे। Powers of tax authorities to modify orders. हाँ जी, टैक्स अथॉरिटीज के पास कौन कौन सी शक्तियां हैं अपने फैसले बदलने के लिए? Where a question of law blah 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 blah. Okay, board पे देखिएगा, 2022 आपने रिटर्न जमा कराई और आपकी इनकम थी 100, इनकम फ्रॉम बिजनेस। आपने इसमें से पेनल्टी टू गवर्नमेंट माइनस की दस रुपए और नब्बे रुपए के ऊपर जो भी टैक्स बनता था वो आपने जमा करा दिया। कमिश्नर की तरफ से शो कॉज आ गया, ये सारा प्रोसीजर हो गया। और कमिश्नर ने शो कॉज में लिखा कि आप पेनल्टी टू गवर्नमेंट माइनस नहीं कर सकते। आपने कहा कर सकता हूं। Question of law, question of fact, question of law या क्वेश्चन ऑफ फैक्ट? ये क्वेश्चन ऑफ लॉ है भाई, किताब खोल के पढ़ा जा सकता है कि गवर्नमेंट को पेनल्टी माइनस हो सकती है कि नहीं। ले जी, उसने अमेंडेड असेसमेंट निकाल दिया, आप अपील में चले गए, उतनी देर में 2023 आ गया। आपने 2023 में भी ये फनकारी लगाई। छोटे कमिश्नर ने कमिश्नर को कहा फिर आई, उसने फिर वही हरकत की है, रुको जरा, सब्र करो, कोई मसला नहीं, करने दो माइनस।
चौबीस में भी आपने ये हरकत की, छोटा कमिश्नर फिर आया ही, रुको जरा सब्र करो, इतने में इसका फैसला आ गया अदालत का कि आप ये माइनस नहीं कर सकते। तो जी कमिश्नर अपने बाजू चढ़ाएगा और कहेगा छोटे कमिश्नर हुन वेख, इस फैसले की रोशनी में ये भी डिसअलाउ हो जाएंगे। और कमिश्नर इतनी सी बात कहेगा 2023 और 24 में कोई फनकारी नहीं, इतनी बात कहेगा कि चूंकि 22 में लॉ ने, अ, कानून ने ये, हकू-, अ, कोर्ट ने ये कह दिया है कि पेनल्टी टू गवर्नमेंट माइनस नहीं हो सकती, इसी फैसले की रोशनी में 23 और 24 के खर्चे भी डिसअलाउ। बात समझ आ गई? तो वो एक साल पे बस परसू करेगा और उस साल का फैसला अगर आपके हक में आ गया तो चलें बाकी साल भी आपके हक में हो जाएगा, और अगर आपके खिलाफ आ गया तो बाकी साल में भी आपके खिलाफ हो जाएगा। ठीक है जी। तो ये बात वो लिखता है जी, where a question of law has been decided by high court और appellate tribunal, the commissioner may follow this decision for same tax payer for other years pending before him. तो जो दूसरे साल उसके सामने पड़े होंगे वो सेम फैसला उन पे भी लागू कर देगा, even if commissioner is going in an appeal against the order. हाँ ठीक है, अगर फैसला आपके हक में आ गया है, कमिश्नर के खिलाफ आ गया है, तो ठीक है, कमिश्नर कहे ठीक है करो माइनस, मैं बाकी सालों में भी तुम्हें इजाजत देता हूं, लेकिन मैं आगे ट्राइब्यूनल में जा रहा हूं, वहां मिलेंगे तुमसे। ठीक है, तो उसने यही काम बाकी साल में कर देना है, लेकिन क्या करना है उसने, उसने आ, अगर अपील में भी जा रहा है तो उसने उस ट्राइब्यूनल या हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में बाकी सालों में भी अप्लाई कर देना है। In case the decision is reversed means that now it is decided against tax payer. Tribunal ने फैसला अब रिवर्स करके कमिश्नर के हक में दे दिया कि कमिश्नर तुम सच्चे थे। The commissioner may modify all assessment. Sir याद रखें, अदालत में तो ये वाला साल चल रहा है, ये वाला साल चल रहा है ना, ये ह-, फैसला पहले आपके हक में हुआ, बाद में कमिश्नर के हक में हुआ, तो कमिश्नर इसको डिसअलाउ करेगा और इन सबको भी डिसअलाउ कर देगा। Okay, this modification is to be made within 1 year of the receipt of appellate order. तो जब भी आपको ये फैसला मिलेगा अपीलेट ऑर्डर की तरफ से, कमिश्नर ने एक साल के अंदर अंदर उस पर अमल दरामद करना है। In this case general time limits for issuing assessment order will not apply. तो टाइम लिमिट्स यहां पर अप्लाई नहीं होगी, यही एक साल वाली अप्लाई होगी। हाँ जी सर, कोई सवाल? एनी क्वेश्चन? जी भाई, और बोलिए तो सही।
हर साल की असेसमेंट होती है।
हाँ जी सर, हर साल की असेसमेंट वो चेंज कर देगा, इकट्ठे ही नोटिस आते हैं चार पांच, क्योंकि फैसला तो ये जाके होगा 2026-27 में, उस वक्त चार पांच साल गुजर चुके होंगे। चलिए जी, अच्छा सर, ये आगे उर्दू में कुछ आपके लिए रहनुमाई दी गई है, अगर आप ये पढ़ना चाहो तो चुप कर जा, अभी तो 15 मिनट नहीं मैं तुझे क्लास में आए हुए, बस करें। सो, 15 मिनट में से भी ये 12 मिनट्स हो गया, कह रहा बस करें।
जी भाई, हाँ जी सर, मैं पूरी किताब की समरी बना देता हूँ, मैं पेपर देने आपके साथ आ जाऊंगा, परेशान क्यों होते हैं आप, सोइएगा आराम से। क्यों सर? सर मैं पूरे ca के पेपर दे दूंगा, और बताएं।
इस तरह से
हाँ मैं कि-, बता दूंगा सारा पेपर में आके, मैं आपका वो इंटरव्यू भी दे दूंगा, जॉब इंटरव्यू।
सर तीन चीज़ है ना रिटर्न
जी जी सर, मैं आपकी नौकरी भी कर दूंगा, जॉब इंटरव्यू का देना। जी सर कोई मसला नहीं, मैं तनख्वाह भी ले लूंगा आपकी, कोई मसला नहीं। अच्छा सॉरी, वो गुस्सा कर गया यार, वो तनख्वाह पे गुस्सा किया, बाकी पे नहीं गुस्सा किया। हाँ जी बताएं।
रिटर्न असेसमेंट तीन है तो आप तीन दिनों में तीन समरीज बता दें
यार कौन लोग हैं यार ये? बाबर आजम, आप सबको ना अल्लाह पूछेगा, और अल्लाह से पहले भला कौन पूछेगा? आई कैप। अच्छा भाई दो चार बातें ज़रा सुन लीजिएगा प्लीज़। आपने कभी चैप्टर 19 देखने की जहमत की है? जी चैप्टर 19 पे आइएगा ज़रा, इस पे ना कुछ समरीज बनी हुई हैं। इसमें जितने भी हमारे इनकम टैक्स के हेड्स ऑफ इनकम हैं, देखिए इनकी समरीज बनी है, पता नहीं आप में से कितने लोगों ने देखा ये, अभी देख लेते हैं। मिल गया जी आपको? <clears throat> Salary है, फिर क्या है जी आगे कीजिएगा, प्रॉपर्टी है, कैपिटल गेन है, अदर सोर्सेज है, ठीक है। उसके बाद ना ये नोटिसेज हैं जो कि कमिश्नर इशू कर सकता है चैप्टर 15 के, इसकी समरी बनी है, यहाँ से आपको बड़ी अच्छी गाइडेंस मिल सकती है। और ऑर्डर जो वो पास कर सकता है वो बता सकते हैं along with their time limits. तो यहाँ से आपकी ना काफ़ी अच्छी नोटिस की और ऑर्डर्स की प्रेपरेशन हो सकती है। बाकी इंशाल्लाह जो बात आप कर रहे हैं वो भी आखिरी आखिरी दिनों में कोशिश करेंगे कि आखिरी दिन क्लास सेशन के, ज़िंदगी के नहीं, उसमें देख लेंगे कि क्या हो सकता है। ठीक है जी, किताब दीजिएगा। मैं कहता हूँ टाइम ही बड़ा आज, बंदा टाइम पे आ जाए तो क्या ही बात होती है। आपकी बात करूँ, टाइम पे आया करें। आप लोगों को आना पड़ेगा सफ़ा नंबर 325। पहुंच गए जी? सिक्स ए में डब्बा बना हुआ है जी। वैसे तो मेरी ख्वाहिश थी कि यह हमारा आखिरी टॉपिक हो, लेकिन चलें इसके बाद लॉसेस देख लेंगे, कोई मसला नहीं। सर जी यहाँ पे ना पेनल्टीज दी गई हैं, following amounts will be paid at the time of filing of revise return. देखिए सर, आपने जब यहाँ पे रिटर्न जमा कराई थी ना अपनी, उसमें आपको नजर आ गया कि कोई गलती है, कोई गलती है, आपने एक मर्सिडीज ने डिक्लेयर नहीं की। अब आपको गलती का एहसास किस वक्त होता है ये देखते हैं। वो कहता है कि time of furnishing revise return before receipt of notice of audit. देखिए सर नोटिस ये है, ये नोटिस है ना, इस नोटिस से पहले पहले आपने रिटर्न रिवाइज कर दी, पहली बात तो ये हो सकती है। दूसरी क्या है जी, during audit and before receipt of show cause notice of amended assessment. Sir ये शो कॉज है और ये नोटिस है, आपने इसके बीच में ही रिवाइज कर ली ऑडिट के दौरान, शो कॉज से पहले। और तीसरा सिनेरियो क्या है जी, after issuance of show cause notice, show cause के बाद लेकिन अमेंडेड से पहले। सर ये तीन बातें हैं, तीनों पे डिफरेंट डिफरेंट पेनल्टी है। अगर नंबर वन सिनेरियो है तो फिर टैक्स शॉर्ट पेड या एवेडेड, डिवेडेड होता है टैक्स चोरी करना, टैक्स जो कम पे किया प्लस डिफॉल्ट सरचार्ज, पेनल्टी कोई नहीं होगी अगर यहां पे रिवाइज की। और अगर यहां पे रिवाइज की ऑडिट के दौरान शो कॉज से पहले, टैक्स पॉइंटेड बाय कमिश्नर, जितना टैक्स कमिश्नर ने निकाल दिया है वो plus default surcharge plus penalty का पच्चीस फीसद। और अगर आप अभी भी बाज नहीं आए और शो कॉज के बाद ही मुड़ना है आपने, तो फिर टैक्स चोरी किया, डिफॉल्ट सरचार्ज और fifty percent of penalty if this amount is paid, show cause notice shall have no effect. यकीन करें अगर आपने शो कॉज के बाद उसको सारा टैक्स पे कर दिया ना, तो फिर अमेंडेड असेसमेंट ऑर्डर की कोई हैसियत रहेगी नहीं, क्योंकि जिस बात पे झगड़ा था वही खत्म हो गया। ठीक है, तो फिर वो एक अमेंडेड असेसमेंट फाइनल निकाल देगा कि भाई ये बना था, ये पे कर दिया, कहानी खत्म। ओके, तो ये पेनल्टीज हैं जी, और ये पेनल्टी अब कितनी है फिफ्टी परसेंट, वो सेक्शन आपके कोर्स में ही नहीं है, तो बस जो भी पेनल्टी होगी उसका पचास परसेंट या पच्चीस फीसद। और सेल टैक्स में भी जो पेनल्टी वाला पोर्शन था ना वो भी कवर हो गया, उसमें भी यही बात लिखी हुई है। नहीं जी, और कोई सवाल जनाब? सर ये काइबर पे लगता है। काइबर क्या होता है? कराची इंटरबैंक ऑफर रेट। अब ये क्या होता है? बैंक दूसरे बैंक से जब कर्जा लेता है ना तो एक इंटरेस्ट अमाउंट पे लेता है, ठीक है, आ, उसको कहते हैं काइबर। यानी एक बैंक दूसरे बैंक से जिस रेट पे कर्जा लेगा उस रेट को कहते हैं काइबर। और बैंक आपको कभी भी काइबर से नीचे या काइबर के बराबर कर्जा नहीं देगा, वो काइबर से ऊपर पाँच परसेंट रखेगा। क्योंकि अगर मैं बैंक हूँ, आप बैंक हैं, इन्होंने कर्जा लिया हुआ है, मैं आपसे फॉर एग्जांपल बीस परसेंट पे लूंगा, इनको पच्चीस पे दूंगा, ताकि ये मुझे पच्चीस दें, पाँच मैं अपने पास रखूं, बीस मैं आपको दूं। ठीक है, तो आजकल ये ट्वेंटी पॉइंट फाइव परसेंट पे चल रहा है और उनतीस को स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी है, उम्मीद है ये और नीचे आ जाएगा। ओके, तो ठीक है, सवाल चलें फिर आगे, टाइम ही टाइम है, नहीं? ठीक है जी। अब हमारे सेल टैक्स और चैप्टर 15 के पास पेपर रह गए हैं। कल इंशाल्लाह हम क्लास में लॉसेस का आगाज़ करेंगे सुबह, ठीक है। लॉसेस डिस्कस करने के बाद फिर, अ, हम इसके पास पेपर तो मैं साथ ही 15 में तो करा दूंगा। बाकी सैटरडे को फिर इंशाल्लाह हमारे न्यूमेरिकल लॉसेस वगैरह के शुरू हो जाएंगे और बाकी जो साथ साथ हैं वो कर लेंगे, ठीक है जी। मुलाकात होती है इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज़। आज की एक्स्ट्रा क्लास नहीं है, इंशाल्लाह सैटरडे को मुलाकात होगी।
सर टेस्ट में सिक्स वाला चैप्टर है। पहले कौन सा?